Hi good morning everyone this is Ritesh. अगर आप कोई ऑनलाइन है तो क्या मुझे कंफर्म कर सकते हैं क्या मेरी आवाज़ और वीडियो दोनों क्लियर है? आज एक बहुत ही ख़ास कारण से मैं आज ऑनलाइन आया हूँ। ऑनलाइन आने की ज़रूरत नहीं थी मुझे, लेकिन कुछ रीजंस, कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बनी जिसकी वजह से मुझे आज लाइव आना पड़ रहा है। तो अगर आप में से कोई भी ऑनलाइन अगर है तो एक बार मुझे कंफर्म कीजिए क्या आप मुझे देख और सुन पा रहे हैं। मुझे चैट में लिख के बताइए अगर आप मेरी आवाज़ आप तक बराबर पहुँच रही है। मुझे चैट में कंफर्म कीजिए क्या मैं लाइव हूँ, क्योंकि आज लाइव आने का रीज़न बहुत ही स्ट्रांग है और लाइव मैं आज इस पर्पस के लिए कभी लाइफ में नहीं सोचा था कि इस पर्पस के लिए मैं ऑनलाइन आऊँगा, लाइव आऊँगा। आवाज़ और वॉइस क्लियर है। Okay Narendra ji, thank you so much. चलिए आज का लाइव स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। जैसा आप सभी मुझे फॉलो अप करते रहे हैं फेसबुक के ज़रिए और बहुत सारे लोग मुझे पर्सनली भी फॉलो कर रहे हैं। और Ritesh Kesarwani मेरा नाम है और मैं कॉर्पोरेट सेक्टर में लगभग 19 इयर्स मैंने जॉब करी है और उसके बाद डायरेक्ट सेलिंग में अपना करियर बनाने के लिए आया था। और बीच में बहुत सारी हमने सक्सेस ली, बहुत सारे हमने प्रोग्रेस करी और फाइनली OK LIFE CARE को हम लगभग कुछ सालों से कर रहे हैं, लगभग दो साल हो गए मुझे OK LIFE CARE को करते हुए। और अचीवमेंट्स को बताने की जरूरत नहीं है, अचीवमेंट्स दो लाख चालीस हज़ार का हाईएस्ट पे आउट मैंने यहाँ से लिया और लास्ट मंथ का भी पे आउट बहुत ही हैंडसम, लगभग एक लाख सत्रह हज़ार का लास्ट मंथ का पे आउट मेरा रहा है। और फाइनली इस लाइफ को कभी मेरा मन नहीं था कि इस लाइफ को इस तरह से मैं बनाऊंगा, क्योंकि हम लोग की नीयत में, हम लोगों के कैरेक्टर में कभी उस तरह की चीज़ रही नहीं कि इस तरह का लाइफ पे आकर कुछ बात करें। जब भी हमने चेंजेस किए हैं अपने लाइफ में, हमेशा मूव ऑन किया है और अपने पे आउट से लोगों का मुंह बंद किया है। बहुत सारी आलोचनाओं का सामना भी किया है। लेकिन आज लाइव आने का पर्पस ये है कि पिछले दो दिनों से मैं वॉच कर रहा हूं मिस्टर VIKRANT NARWAL जी, जो कि OK LIFE CARE के मैनेजमेंट में है, अपने आप को साइंटिस्ट बताते हैं भी। और पिछले दो दिनों से उनके लगातार उकसाने और भड़काने वाले जो सोशल मीडिया पे स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, उससे मैं बहुत ज़्यादा व्यथित हूं और इसी वजह से आज मुझे लाइव आना पड़ रहा है। और ये I I am not sure कि इस हायर लेवल पे जाने के बाद भी किस तरह की चीप वर्ड्स को वो यूज कर रहे हैं, क्योंकि जब कोई आता है किसी कंपनी में तो बहुत फूल मालाओं से आप उसका स्वागत करते हो और जब जाता है तो अचानक से वो आपके लिए बुरा हो जाता है। दोस्त, हर व्यक्ति को अपनी लाइफ में अपना करियर चूज करने की आज़ादी होती है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि आप दो, दो दोगली बातें करें। दोगली बातें मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इनका, इनके खुद के अपने एक पोस्ट पे अगर आप इनके फेसबुक पेज को रिव्यू करेंगे तो 30 अगस्त को उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी का एक कोट डाला है। बहुत अच्छा कोट, बहुत अच्छा कोट डाला है, लेकिन ये कभी उस चीज को फॉलो भी करते हैं या सिर्फ कोट डालते हैं? इन्होंने लिखा, किसी की निंदा ना करें, अगर मदद का हाथ बढ़ा सकते हैं तो जरूर बढ़ाएं, अगर नहीं बढ़ा सकते तो अपने हाथ जोड़िए, अपने भाइयों को आशीर्वाद दीजिए और उनको उनके मार्ग पर जाने दीजिए, निंदा ना करें। लेकिन पिछले दो दिन से जब सागर जी ने और हमारी पूरी टीम ने यह डिसाइड किया कि हम लोग अपने लाइफ में अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए एक और वेंचर में हम जाएँगे जिसका नाम है CRYPTO करेंसी और ROYAL Q के साथ हमने अपने बिज़नेस को स्टार्ट किया। अचानक से निंदा पे उतर आए और अपने ही स्टेटमेंट जो उन्होंने अपने वॉल पे डाल रखा है, उससे वो मुकर गए। आज वो निंदा करने पे उतर आए। आज स्वामी विवेकानंद जी के वो कोटेशन कहाँ चले गए, जो अच्छे बनने के लिए, लाइक्स लेने के लिए आप फेसबुक पे डालते हो। ये बहुत मतलब घटिया सोच जिन विक्रांत जी की है और कभी हमने नहीं सोचा था कि इस तरह से वो फेसबुक पे आए। एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन है विक्रांत जी आप और एक OK LIFE CARE की एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आज भी हम मानते हैं कि OK LIFE CARE के प्रोडक्ट्स बहुत बहुत शानदार है, बिज़नेस प्लान बहुत शानदार है, लेकिन इस तरह की नीयत और इस तरह की हरकतें अगर आप करते हो तो लोगों का ट्रस्ट जो है उसके ऊपर रहता नहीं है। इसके आगे बात करते हैं। एक 9 सितंबर को इन्होंने एक पोएम को भी यहाँ पे कोट किया है, तेरे विचारों में है आलोचना क्योंकि तुझे अपना स्वार्थ है खोजना। ये आलोचना कहते हैं कि भाई आप लोग लोग जो छोड़ के जाते हैं वो आलोचना करते हैं और खुद यहाँ पर कल दो दिन से मैं देख रहा हूँ ये लगातार आलोचना कर रहे हैं बिना किसी चीज के। जब हम लोग ने OK LIFE CARE को डिसाइड किया कि हम OK LIFE CARE के साथ में हम CRYPTO करेंसी को कंटिन्यू करेंगे, ROYAL Q के साथ भी अपने बिजनेस को स्टार्ट करेंगे, नेटवर्क मार्केटिंग अपनी जगह, डायरेक्ट सेलिंग अपनी जगह, अफिलिएट मार्केटिंग अपनी जगह, दोनों को हम साथ में स्टार्ट करेंगे। आज तक एक सिंगल वर्ड मैंने नेगेटिव किसी कंपनी के लिए नहीं बोला। इवन अभी भी आज भी पिछले एक महीने से हम लोग ROYAL Q के साथ एंगेज है, ROYAL Q में काम कर रहे हैं, कभी भी OK LIFE CARE के लिए कोई भी चीज नेगेटिव नहीं बोली। हमेशा जिसका भी कॉल आया, जिससे भी बात हुई, हमेशा OK LIFE CARE को प्रमोट ही किया है, सर बहुत अच्छी कंपनी है, इससे बेटर कोई कंपनी नहीं मिलेगी। लेकिन जब कंपनी के मैनेजमेंट से इस तरह की बातें आती हैं, खुद अपने वॉल पे लिखते हैं तेरे विचारों में है आलोचना, तुझे अपना स्वार्थ खोजना, आज वो अपना ही स्वार्थ खोज रहे हैं। आज उनको पता है कि CRYPTO करेंसी में जिस तरह से लोग तेजी से इन्वॉल्व हो रहे हैं, TEAM SAGAR SINHA की इंटायर टीम वहाँ पर शिफ्ट हो गई है और अपने बिजनेस को बचाने के लिए, अपने स्वार्थ को बचाने के लिए आलोचना पे उतर रहे हैं। जिस चीज को आप ही कंडम करते थे, आज वही चीज को आप अपना अपनी नीयत बना के बैठे हुए हैं। आगे वो लिखते हैं इस पोयम में, काफी ठीक ठाक सी पोयम है, उसके बाद लास्ट में लाइन लिखते हैं, हर बार आईना ही खराब नहीं होता जनाब, थोड़ा अपने मुँह को भी साफ करके तो देख। ये इन्होंने 9 सितंबर को पोस्ट किया था। बहुत सारे लोग OK LIFE CARE को छोड़ के गए हैं सर, बहुत सारे लोग OK LIFE CARE को छोड़ के गए हैं। तो क्या हर बार आईना ही खराब है? अरे आप जो लिखते हो दूसरों के बारे में, कम से कम अपने बारे में तो सोचो, आपके आपका मुँह कैसा है। रही बात, इन्होंने स्टेटमेंट क्या यूज करनी, मेहनत नहीं करनी, और ये चाहते हैं कि रोबोट उनके लिए काम करे। इस तरह का कटाक्ष उनके फेसबुक पेज से आ रहा है। वो वो इस तरह की चीज लिखते हैं कि जिनको मेहनत नहीं कर, करनी होती है, वो चाहते हैं कि रोबोट उनके लिए काम करे, इसलिए वो CRYPTO करेंसी में चले गए क्योंकि वो मेहनत से जी चुराते। जनाब जितनी मेहनत SAGAR SINHA की टीम करती है, हम लोगों ने फील्ड पे जितनी मेहनत करी है ना, मेहनत करने में कभी पीछे नहीं हटते।
आज तक का मेरा अपना रिकॉर्ड रहा है, जितनी भी जगह मैंने काम किया है, मेहनत से अपने अपने नाम को बनाया है। हमेशा अपने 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 नाम को मैंने मेहनत से बनाया है। पूरी इंटायर टीम में वो एजुकेशन है, पूरी इंटायर TEAM SAGAR SINHA की जो टीम है वो पूरी मेहनत से ही काम करना सीखती है। कहां कहां हमने सेमिनार नहीं किए, नॉर्थ ईस्ट में जाकर हमने टीम बनाई, मुंबई में हमने जाकर टीम बनाई, हमने उड़ीसा में जाकर टीम बनाई, हमने गुजरात में जाकर टीम बनाई, हमने उत्तराखंड में, जम्मू कश्मीर में जाकर टीम बनाई। हर जगह हम अपने सेमिनार के लिए, अपने लोगों के लिए, यूपी में, बिहार में, बंगाल में कहां कहां हमने सेमिनार नहीं किए, कहां कहां हमने मीटिंग्स नहीं करी। मेहनत से कभी जी नहीं चुराया, और मेहनत से अगर जी चुराते ना, दो लाख चालीस हजार का पे आउट कभी नहीं उठाते मिस्टर VIKRANT NARWAL जी। आप हमारी मेहनत के ऊपर क्वेश्चन कर रहे हैं, क्योंकि आज हम आपकी कंपनी में नहीं है तो आज आप हमारी मेहनत के ऊपर क्वेश्चन कर रहे हैं। भाई साहब, आप, आपकी कंपनी कोई दानवीर तो है नहीं कि भाई TEAM SAGAR SINHA आया और आपने उनको दो लाख चालीस हजार का पे आउट देना शुरू कर दिया, छह लाख का पे आउट देना शुरू कर दिया। जितना बिजनेस दिया है तब आपने वो पे आउट दिया है, राइट? बिजनेस देते हैं तब आपको वो पे आउट मिलता है, और बिजनेस बिना मेहनत के नहीं आता मिस्टर VIKRANT NARWAL जी। लेकिन हाँ, एक चीज को आप हमेशा ध्यान रखिए कि मेहनत हम लोग करते हैं, लेकिन स्मार्ट तरीके से मेहनत करते हैं। किस तरह से डिजिटल के साथ अपने आप को एसोसिएट किया, एसोसिएट किया जाए, उसके बाद हम उस चीज को मेहनत करते हैं और फिर अपने रिजल्ट को लेके आते हैं। और अगर आप नए जमाने को, अ, नजरअंदाज करेंगे, नए जमाने की टेक्नोलॉजी को, आप तो खुद साइंटिस्ट है ना, नई नई चीजों को ईजाद करते हैं, क्या बिना, अ, टेक्नोलॉजी के आप उसको इस्तेमाल कर लेते हैं? पहले आंवला जब रंडी का तेल जब OK LIFE CARE स्टार्ट हुई थी तो एक छोटी सी शीशी में मैनुअल आप बनाते थे। आज क्या जरूरत पड़ गई कि रोबोटिक मशीन की जरूरत पड़ रही है आपको? वहां पर रोबोट आप ले रहे हैं, वो सब, सब कुछ सही है, लेकिन कोई दूसरा रोबोट का इस्तेमाल करे क्योंकि वो ज्यादा इनकम ले रहा है तो आपको वो चीज अखर रही है, क्योंकि डायरेक्ट सेलिंग में आप उतना पैसा तो दे नहीं पाओगे प्रोडक्ट बेस में। और ये बात फैक्ट भी है। मैं ये नहीं कहता कि प्रोडक्ट बेस सारी कंपनीज गलत है या वहां पे आउट नहीं बनते, बनते हैं। ट्रेडिशनल डायरेक्ट सेलिंग जितनी भी प्लेटफॉर्म्स है, मैं उन सभी को रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन हर एक व्यक्ति, हर एक पर्सनालिटी को ये राइट्स है, ये अधिकार है कि वो अपनी लाइफ में अगर कोई और बेटर करना चाहता है, कोई स्मार्ट तरीके से, डिजिटल तरीके से चीजों को कनेक्ट करके अपनी लाइफ को, अपने ड्रीम को पूरा करना चाहता है, तो बिल्कुल वो उसका राइट है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि जब तक वो आपकी कंपनी में है तो अच्छा अच्छा है, अच्छा है, और जैसे ही वो आपकी कंपनी से गायब हो गया तो वो बुरा हो गया, वो धोखेबाज हो गया। एक इन्होंने वर्ड यूज किया कल के पोस्ट में, बहुत ही उकसाने वाला है। मतलब इस तरह का लाइव में हम लोग कभी नहीं आते और ना कभी इस तरह की चीजों को बोलते, लेकिन पिछले दो दिन से बिना उकसावे के, बिना, अ, किसी प्रोवोकेशन के, बिना हम लोग ने एक वर्ड नेगेटिव नहीं बोला कभी OK LIFE CARE के लिए। लेकिन कल से दो दिन से मैं इनको वॉच कर रहा हूं, लगातार वॉच कर रहा हूं, ये अपने पोस्ट पे इंडिकेट डायरेक्ट हम लोग के ऊपर अटैक कर रहे हैं और सीधे सीधे, अ, इस तरह के कमेंट डाल रहे हैं। धोखेबाज वर्ड यूज किया है मिस्टर VIKRANT NARWAL जी। धोखेबाज क्या होता है मैं आपको बताता हूं। धोखेबाज ये होता है कि जब आप तुलसी पे बीवी, सबसे ज्यादा बीवी होता है पंच तुलसी पे, आप क्या, अ, एक ऐसी पंच तुलसी है जिसके पे आप अच्छा खासा बीवी देते थे, देते थे, लेकिन बिना बताए, बिना किसी इंटीमेशन के बीवी को कम कर देना, इसे बोलते हैं धोखेबाजी। समझ में आई बात? इसे बोलते हैं धोखेबाजी। जब आप फेनल सीड के बीवी को कम कर देते हैं, जब आप प्राइसेस को बढ़ा देते हैं बिना बोले, बिना किसी इंटीमेशन के, पीछे से बैकग्राउंड में बढ़ा देते हैं, और टीमें जब हमारे पास आती हैं, हमें उसको, उसका जवाब देना पड़ता है कि ऐसा नहीं वैसा है, कंपनी से बात कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, लेकिन कंपनी कभी सुनती है?
धोखेबाजी इसे कहते हैं सर। अगर तुलसी का बीवी आपने बढ़ाया कम करना होता तो आप पहले इंटीमेशन देते। क्लोजिंग से जस्ट पहले आप बीवी को कम कर देते हो। क्लोजिंग से जस्ट पहले साहब सोप का बीवी आपने क्लोजिंग से पहले कम कर दिया, किसी को कोई इंफॉर्मेशन नहीं। कितने लोगों की बीवी, कितने लोगों की मैचिंग वहाँ पे मिस हो गई। जवाब हमें देना पड़ता है, हमें जो ग्राउंड पे हम लोग काम करते हैं। आपको नहीं देना, आप तो फिर सिस्टम में पीछे जाकर आपने बीवी कम कर दिया। अभी वुमन पावर का बीवी आप कम करने वाले हो। हो सकता है इस लाइफ के बाद आप वुमन पावर का बीवी दो चार छह महीने के लिए डिले कर दो, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये चीज आपका, आपके एजेंडा में है कि आप जितने भी हाई बीवी वाले प्रोडक्ट है उसका धीरे धीरे आप बीवी कम करते चले जा रहे हो। यानी एक डायरेक्ट सेलिंग का डिस्ट्रीब्यूटर, एक डायरेक्ट सेलिंग का डिस्ट्रीब्यूटर जब आपके साथ जुड़ता है, बीवी के हिसाब से अपना कैलकुलेशन, अपने बिजनेस को बिल्ड करने की कोशिश करता है, वहाँ पर आप उसका बीवी कम करना शुरू कर देते हो। यानी कि वो और, और ज्यादा आपको बिजनेस देता रहे, लेकिन और आपकी जेब में पैसा जाता रहे, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर की जेब में शायद पैसा कम जाए। इसे बोलते हैं धोखेबाजी। ये धोखेबाजी नहीं होता कि कोई अपने ड्रीम्स को को पूरा करने के लिए अगर किसी और प्लेटफॉर्म के साथ एसोसिएट होना चाहे तो उसे धोखेबाजी नहीं कहते। चालाकी और धोखेबाजी इसे कहते हैं सर, जो आप कर रहे हो। दूसरा, आपने एक और धोखा दिया है। ऐसे धोखे तो बहुत सारे दिए हैं, मैं कभी इस चीज को नहीं बोलता, कभी भी नहीं बोलता। हम इस चीज को एज ए लीडर जस्टिफाई कर देते हैं अपनी टीम के लिए, टीम के सामने, और कंपनी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमेशा लगे रहते थे। लेकिन जब इस तरह की चीजें बिना उकसावे के आप बोलना शुरू करोगे तो सर रिस्पॉन्स यानी कि एक्शन के रिएक्शन जरूर आएँगे। आपने ये प्रॉमिस किया था कि एसीपी के लिए आप वहाँ पर पांच पांच हजार बीवी का आप पर्सनल रिटेल करिए, तीन तीन हजार बीवी का पर्सनल रिटेल करिए, हम आपको एसीपी में आपको उसके फ्री टिकट्स देंगे। आज तक वो एसीपी कहाँ है सर? लास्ट ईयर होने वाली थी, किधर है वो एसीपी? दस एसीपी का आपने प्रॉमिस किया था, दो चार एसीपी करके निपटा दिया आपने, दो चार एसीपी करके आपने निपटा दिया। इसे बोलते हैं चालाकी, इसे बोलते हैं धोखेबाजी। आप हमें बता रहे हो धोखेबाजी करना, धोखेबाज और चालाक बता रहे हो। इसके अलावा आपने रोबोट और टेक्नोलॉजी को पूरी तरह बैक बर्नर पे डाल दिया है। भाई साहब, आप खुद रोबोटिक मशीनरी ये सारी चीजें को अपने, अपने आप को एडवांस करने के लिए चीजें डालते हो, तो जब हम अपनी चीजों को एडवांस करने के लिए अपने पे आउट को और एडवांस तरीके से बढ़ाने के लिए एक रोबोटिक सिस्टम में जा रहे हैं, जहाँ पर हमारी चीजों को आसान, ऐसा नहीं कि रोबोटिक आपने डाला और काम होने शुरू हो गया, उसके पीछे भी मेहनत होती है सर, उसके पीछे भी आपको एक कैलकुलेटेड चीजों को लेकर आगे बढ़ना होता है। मेहनत हर जगह होती है, लेकिन स्मार्ट तरीके से गधा मजदूरी करके मेहनत करना एक अलग चीज होती है और स्मार्ट तरीके से मेहनत करके पैसे कमाने एक अलग चीज होती है। फील्ड में जो पसीने बहाते हैं, लगातार जो मेहनत करते हैं, बड़ी बड़ी बातें और आप जो आपके लैंग्वेजेस है उससे आप अपने आप को बहुत फील करते होगे कि मैं बहुत बहुत मैंने अच्छी बात कर दी, मैंने इतनी अच्छी बात कर दी कि लोग उससे रिलेट करेंगे, लोग प्रेरित होंगे। भाई साहब, प्रेरित करना और अपना काम निकालना वो एक अलग चीज होती है, लेकिन स्मार्ट तरीके से काम को अंजाम देना वो एक विजनरी का थॉट होता है, वो एक विजनरी का थॉट होता है।
एक मजदूर भी है, वो भी दिन रात मेहनत करता है, ईंटों को सर पे ढोता है, वो वो भी तो पैसे कमाता है। लेकिन उसके मुकाबले में अगर कोई स्मार्ट तरीके से एक मशीन ले ले, जिसकी वजह से वो अपने ईंटों का जो सप्लाई है वो तेज़ी से बढ़ा दे, इसको आप बोलेंगे कि वो गलत है? वो फ़ील्ड में पसीना नहीं बना, बाहर आए, वो कुर्सी पे बैठा है, उसने मशीन का बटन ऑन किया और ईंटों का काम ऊपर जाने लगा, नीचे आने लगा, तो वो वो गलत हो गया। भाई साहब एडवांस हो जाइए थोड़ा। आप एडवांस न्यूट्रिशन की बात करते हैं, अपने मानसिकता को भी थोड़ा एडवांस कीजिए। बहुत गलत मुझे ये लगा, बहुत मुझे इरिटेशन हुई, बहुत मुझे फ्रस्ट्रेशन हुई और मुझे बहुत बुरा लगा कि अच्छा यकीन नहीं हुआ कि जो कल तक हमें अवार्ड देते थे, कल तक हमें स्टेज पे प्रेजेंट करते थे, कल तक हमें सम्मान देते थे, आज की डेट में अचानक से हमने अपना डिसीज़न लाइफ में लिया तो यहाँ पर हम गलत हो गए, हम इनके लिए गलत हो गए। इनको ये अच्छे से पता है कि OK LIFE CARE में मैं प्रोडक्ट का बीवी घटाते जा रहा हूँ, लोगों को बाँध के रखना मुश्किल होगा और हो भी रहा है, सभी लोग फेस कर रहे हैं। सिर्फ़ ऐसा नहीं कि TEAM SAGAR SINHA फेस कर रही है। आज OK LIFE CARE में कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर है, आप उससे पूछ के देखिए सर पंच तुलसी का बीवी कम हो गया, क्या जवाब है आपके पास? जवाब ही नहीं है आपके पास इस चीज़ का। जवाब तो हमें देना पड़ता है एज अ लीडर। ग्राउंड पे जो बंदे काम कर रहे हैं, ढाई ढाई हज़ार की मैचिंग के लिए पूरे महीने भागते हैं और तब जाकर ढाई हज़ार की मैचिंग कर पाते हैं। दस तारीख को पे आउट आता है, उसको कैसे पे आउट उसका ऊँचा किया जाए, इसको बजाय में सोचने के आप उसका पीछे से बीवी कम कर देते हैं। वो बेचारा जो ढाई ढाई हज़ार की मैचिंग कर रहा था, बाईस सौ की मैचिंग भटक जाता है। इसे बोलते हैं धोखेबाजी और चालाकी विक्रांत जी। और ये बहुत ही बहुत ही बुरा है ये जो लाइव मैं आया हूँ, मुझे खुद अच्छा नहीं लग रहा है कि इस तरह का लाइव आके हम इस तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन मजबूरन आना पड़ा। क्यों? क्योंकि विक्रांत जी के जो दो दिन से स्टेटमेंट लगातार हमारी टीम के ऊपर टारगेट किए जा रहे हैं, ये ये बर्दाश्त के बाहर है। कोई दूसरा बोलता तो समझ में आता, कोई दूसरा लीडर बोलता तो समझ में आता। आप मैनेजमेंट के पार्ट हैं सर, और मैनेजमेंट का पार्ट होकर आप इस तरह से टारगेट कर रहे हैं हम लोगों को। एक महीने हो गया हम लोग को, लगभग 12 से 15 दिन हो गया, 13 तारीख को हमने अनाउंसमेंट किया, राइट? 13 तारीख को हमने अनाउंसमेंट किया कि ROYAL Q हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, और वहीं से हम आपके लिए बुरे बन गए, वहीं से हम आपके लिए बुरे बन गए, हम कामचोर बन गए। हमारी मेहनत जो पिछले दो साल में हुई है, सबसे fastest growing TEAM SAGAR SINHA बनी है, ऐसे थोड़ी बन गई है। मेहनत करिए सर, पसीना बहाया है फ़ील्ड पे, और स्मार्ट तरीके से डिजिटल लोगों को करना भी सिखाया है। आज उसी डिजिटल का नेक्स्ट लेवल नेक्स्ट लेवल पे जाकर अगर हम चीजों को कर रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि और स्मार्ट तरीके से आप कैसे पैसा कमा सकते हो, ये गधा मजदूरी करके ढाई ढाई हजार की मैचिंग के लिए पूरा महीना जो आप भागते हो, घर पे बैठे सिंपल मोबाइल से अगर आप पंद्रह से बीस हजार रुपए महीना कमाना शुरू कर सकते हो पहले महीने से, तो ये गलत है, क्योंकि आपका बिजनेस इंपैक्ट हो रहा है ना उससे, आपके बिजनेस को उस, उसको अफेक्ट डाल रहा है, इसलिए वो गलत हो गया है ना, इसलिए वो गलत हो गया और हम लोग हो गए धोखेबाज।
महाराज, आप जो है अगर इस तरह के कमेंट नहीं डालते ना तो शायद ये इस लाइफ की ज़रूरत नहीं होती। और एक्शन के रिएक्शन ज़रूर होते हैं। आज मॉर्निंग में मैंने अपनी आईडी को रेजिग्नेशन दे दिया है, कंपनी में भेज दिया है because of the unethical practices unethical practices जो OK LIFE CARE करना चाहता है, उसकी आईडी आप सस्पेंड कर देते हो, और जो OK LIFE CARE छोड़ गया है, मैं, मेरे को आपने एक कोई नोटिस नहीं भेजा, लेकिन फिर भी मैं आपको रेजिग्नेशन आज मैंने भेज दिया। क्यों? क्योंकि OK LIFE CARE के मैनेजमेंट की अगर थॉट प्रोसेस ऐसी है, इस तरह की चीज़ें अगर वो ऐसी हैं तो बहुत ही वर्स्ट, बहुत ही आगे बुरा होने वाला है OK LIFE CARE में, ये मैं देख पा रहा हूँ। और जितने भी लोग हैं यहाँ पर, सभी इस चीज़ को देख पाएँगे OK LIFE CARE में जिस तरह से आप इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हो या जिस तरह से बीबी घट, लगातार घटाते जा रहे हो, ये बिल्कुल राइट साइड नहीं है। आप प्रोडक्ट के ऊपर प्रोडक्ट लॉन्च कीजिए, बहुत अच्छी बात है, आप अच्छे प्रोडक्ट लाइए, बहुत अच्छी बात है। आप आपके प्रोडक्ट्स के ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो प्रोडक्ट मैं आज भी यूज़ करता हूँ, शायद कल भी यूज़ करूँगा, क्योंकि जो चीज़ अच्छी है क्वालिटी में उसमें कोई वो नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमारे कॉलर पे चढ़ जाइए, आप हमारे हमारे को बदनाम करना शुरू कर दीजिए, रिएक्शन भी उसका आपको झेलने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। और ये बिल्कुल फैक्ट बात है। ढाई ढाई हजार की मैचिंग करके एक ग्राउंड लेवल का बंदा जब पूरे महीने स्ट्रगल करता है और लास्ट में अपने अपलाइन से बोलता है, सर दो सौ बीवी कम पड़ रहे हैं, सौ शॉर्ट कर दिया, आपको तो पता है मैं पूरे महीने भाग रहा हूँ। और उसके बाद अपलाइन कहीं से हेल्प करता है, कर पाया नहीं कर पाया वो एक अलग चीज, लेकिन फिर भी वो बेचारा ढाई हजार को मैच करके आगे के लिए सपना देखता है कि मैं एक दिन पचास पचास हजार की मैचिंग करूँगा, पच्चीस पच्चीस हजार की मैचिंग करूँगा। और यहाँ पर ROYAL Q में आने के बाद वही बच्चा अगर पंद्रह से सोलह हजार रुपए कमाना शुरू करता है, बिना उस तरह की चीजों को, बिना गधा मजदूरी किए हुए, एक स्मार्ट तरीके से डिजिटल के साथ हाथ बढ़ाकर फ्यूचर को एम्ब्रेस करते हुए अगर चीजों को आगे बढ़ता है, तो वो आपको अखर रहा है। वो इसलिए अखर रहा है क्योंकि नीचे का यूजर आपके आपके साथ से निकल रहा है। अभी तो आपको पता ही नहीं है सर, आपके OK LIFE CARE में कितने ऐसे लीडर हैं जो आज ऑलरेडी हमारे साथ आईडी लगा चुके हैं ROYAL Q में और काम कर रहे हैं अभी OK LIFE CARE में अंदर ही अंदर। अब आप ढूंढते रहिए उनको, अब आप ढूंढते रहिए उनको। और ये फैक्ट है क्योंकि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट लोग जो है यहाँ पर आएँगे ROYAL Q में स्मार्ट तरीके से पैसे कमाना चाहेंगे, उनका राइट है। आप उनको धोखेबाज ये नहीं बोल सकते। मेरी अपनी चॉइस है कि मैंने OK LIFE CARE को ज्वाइन किया, मेरी अपनी चॉइस है कि आज हम OK LIFE CARE से के, के, के साथ में दूसरी चीज करना चाहते थे, लेकिन आप शायद ऐसा नहीं चाहते। आप तो चाहते हैं ना लाइव लाइव खेलो, जैसे अजय शर्मा जी के, सा, के साथ आपने किया, उसी तरह आप बाकी लोगों के साथ करना चाहते हो। बहुत सारे लीडर छोड़ के गए, उन्होंने लाइव किया, आलोचना करी कंपनी के, हम कभी नहीं चाहते थे, हमने कभी नहीं किया। पिछले तेरह दिनों से एक भी स्टेटमेंट हमारा आया हो उस तरह से कि OK LIFE CARE बुरी हो गई अचानक से, क्यों करें? जिस कंपनी में हमने पैसा कमाया हम उसको बुरा क्यों बोले? लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप सामने से चढ़ जाओ हमारे ऊपर और हम फिर भी बैठे रहेंगे। बहुत सारी चीजें कंपनी भी ऐसी करती है जहाँ पर चीजों को गलत करती है कंपनी, और एज ए लीडर हम उसको प्रोटेक्ट करते हैं, कंपनी का नाम खराब ना हो। तो जब आप छेड़ोगे तो उस, वो सारी चीजें बाहर आएँगी और आनी भी चाहिए। हम कोई गांधी जी तो है नहीं कि आप हमें थप्पड़ मारोगे हम दूसरा गाल भी आगे कर देंगे। आप थप्पड़ मारोगे तो हम हाथ मरोड़ के पीछे चढ़ जाएँगे ऊपर से।
तो ये बहुत घटिया सोच है आपकी विक्रांत जी, और मुझे बहुत शौक लगा कि आप आप बीइंग अ मैनेजमेंट आप इस तरह की स्टेटमेंट पास ऑन कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। अपनी हरकतों से बाज आइए और लोगों को अपना काम करने दीजिए, क्योंकि आप चीजों को जबरदस्ती छेड़ेंगे तो फिर आप बर्रे के छत्ते में हाथ डालेंगे तो काटेगी तो बर्रे जरूर। और रही बात बाकी सारी चीजों की, तो जितने भी लोग हैं लाइव देख रहे हैं, मैं सब सबसे यही चीज बोलना चाहूंगा कि देखिए, प्रोडक्ट बेस में कोई बुराई नहीं है, प्रोडक्ट बेस बिल्कुल करते रहिए, लेकिन डिजिटल तरीके से अगर आप कोई आगे आना चाहता है तो आइए, हम हम उसका स्वागत करते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, आप बिल्कुल कर सकते हैं, आपका राइट है, आप एक से ज्यादा कंपनी कर सकते हैं, किसी कंपनी के गुलाम गुलाम या एम्प्लॉय नहीं है, आपको भी राइट है अपने पैसों को कमाने के लिए, राइट। तो ये सारी चीजें हैं। और अगेन मैं इस लाइफ के लिए मैं बिल्कुल भी प्रिपेयर्ड नहीं था, और मुझे तो कल दो दिन से पहले दिन मैंने देखा, मुझे लगा शायद चलो कोई नहीं, विक्रांत जी ने बोल दिया होगा, ऐसा स्टेटमेंट सोशल मीडिया पे डाल दिया होगा। आज फिर कल फिर मैंने देखा एक और स्टेटमेंट उनका आता है विच इज वेरी फ्रस्ट्रेटिंग. बहुत ही घटिया सोच है आपकी। और कंपनी के जो टॉप अचीवर जी हैं अखिलेश सिंह जी हैं तो मेरे बड़े भाई, मैं उनको मानता हूं और कल भी मानते रहूंगा, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि उनसे बहुत कुछ सीखा है, उनसे बहुत कुछ सीखा है। उन्होंने बंद कमरे में हमें बहुत सारी ट्रेनिंग दी है, लीडरों को कैसे तोड़ते हैं, है ना, वो सारी चीजें उन्होंने बताई हैं और मैं उनका रिस्पेक्ट भी करता हूँ, बहुत सारी चीजें उनसे सीखने को मिली है। लेकिन जिस तरह से उन्होंने जूम पर आकर आ, सागर जी के बारे में अनाप शनाप बकवास करी है, बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं फ्रेंड्स, I am sorry, बीच में डिस्टर्बेंस आ रहा होगा। तो जो उन्होंने जूम कॉल एक छोटी सी हमारे लोगों के साथ लेकर हमारे लोग सागर जी के खिलाफ जो भड़काया है वो बिल्कुल नाकाबिल नाकाबिल है और बर्दाश्त के बाहर है। तो आप जब बोलते हैं वहां पर कि अपना काम बनता तो भाड़ में जाए जनता, ये मिस्टर अखिलेश सिंह जी ये आप आपके कैरेक्टर में आ, आ चुका है, क्योंकि अपना काम बढ़ता बनता मतलब अपने बिजनेस को किस तरह से सिक्योर कर लें और लोग पैसा ना कमा पाए और लोग आपके मायाजाल में फंसे रहें, वो कंफ्यूजन क्रिएट करना आपकी महारत रही है और आप उसको कर रहे हैं। वो चीज जूम में आपने करी है और ये मुझे बहुत, मैं भी उस जूम में प्रेजेंट था और मुझे बहुत बुरा लगा जब आपने ये ये मुझे यकीन नहीं हुआ कि कल तक जो सागर जी आपके पड़ोसी जिनके बारे में आप बहुत अच्छी अच्छी बातें बोल रहे थे, अचानक से आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर जाए कर जाएंगे, ये मुझे यकीन नहीं था। मुझे ये पता, पता था कि आप हो सकता है CRYPTO करेंसी के बारे में कुछ आ, बा, बात करेंगे, नेगेटिव बोलेंगे, ऑब्वियसली बात है, या अपने OK LIFE CARE के बिजनेस को आगे कैसे लेके जाना है। आप लाइफ में ये भी बोल सकते थे कि भाई सागर जी और आ, इनके इनकी टीम जो है आ, का फोकस यहाँ पर नहीं है OK LIFE CARE में, और हम जो है आप, आपके सामने हैं। ध्रुवज्योति कश्यप जी का नंबर आप ले लीजिए, आप मनीष जी का नंबर ले लीजिए, आप मेरा नंबर ले लीजिए, किसी को हेल्प की जरूरत है तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ये भी लाइव में आप बोल सकते थे। लेकिन आपने बहुत गलत तरीके से उस लाइव को लिया और अपनी जूम कॉल को लिया, और वो भी बहुत ही घटिया सोच है। और एक चीज मैं भी दावे के साथ कह सकता हूं, यहां पर बयालीस लाख का पे आउट जो आपका हाईएस्ट आया ना सर, बोलना नहीं चाहिए मुझे, लेकिन अब डेफिनेटली मैं इस चीज को बोलूँगा क्योंकि बयालीस लाख का आपका पे आउट है, आप उस ड्रीम पे आउट को जिंदगी भर हासिल नहीं कर सकते OK LIFE CARE में। ये लिख लीजिए, ये लिख लीजिए आप। वो जमाने लद गए, प्रोडक्ट बेस के जमाने अब आउटडेटेड हो रहे हैं सर, नई चीजें आ रही हैं और अपने बिजनेस को आप जितना बचाना चाहेंगे वो रेत की तरफ फिसलता चला जाएगा, आप उसको जितना दबाने की कोशिश करेंगे वो उतना ही नीचे निकलता चला जाएगा। ये जो छह सात आठ लाख का जो आपका पे आउट रह गया है, शायद इसी के अराउंड आप घूमते रहेंगे, बयालीस लाख का पे आउट आप कभी नहीं ले पाएंगे। तो रिलेशन आप बोलते हो कि हम बना के रखने वाले रिलेशन लोग हैं, हम रिलेशन कभी खराब नहीं करते। इस तरह से रिलेशन आप बना के रखोगे, इस तरह से हमारी टीम के आगे आप हमारे ही मेंटर को बकवास बोलते चले जाओगे और हम सुनते जाएंगे। और इस तरह से आपको लगता है कि हम तो भाई भाई हैं, हम तो साथ में आइसक्रीम खा लेंगे, हम साथ में बैठेंगे, चाय पियेंगे, कॉफी पियेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। ऐसे थोड़ी होता है। ये डिप्लोमेटिक वर्ड्स आप अपने पास रखिए सर। हाँ, मैं भी इस लाइव में ये आपको बोलता हूँ कि सर जो भी मैंने बोला है ये सब तो ऐसे ही है, और उसके बाद हम तो इस लाइव के बाहर हमेशा दोस्त हैं, आप मेरे बड़े भाई, मैं आपका छोटा भाई, है ना, कभी मिलेंगे, साथ में बैठेंगे, कॉफी पियेंगे, हमारे रिलेशन बने रहेंगे। ऐसे होता है क्या? ऐसे रिलेशन बनते हैं? मैंने मनीष जी को कई बार बोला था और मनीष जी को मैं बहुत रेस्पेक्ट भी करता हूँ, हमें ही OK LIFE CARE में वही लेके आए थे और आज भी रेस्पेक्ट करता हूँ। मनीष जी को मैंने कई बार बोला था, सर जो चीजें शुरुआत हो रही है ना ये सही नहीं है, क्योंकि हम जब आपकी तरफ आपको, आपको पलट के कुछ बोल नहीं रहे हैं, निगेटिव कर नहीं रहे हैं लोगों को, लोगों को हमेशा यही बोला है कि आप OK LIFE CARE भी कीजिए, जो हमारे साथ CRYPTO करना चाहते हैं वो CRYPTO में भी आइए, करिए उसे। कभी ये नहीं बोला कि OK LIFE CARE मत करो, हमेशा ये बोला कि OK LIFE CARE करो, हमेशा बोला। लेकिन आप लाइफ में जाकर इस तरह बोलोगे और हम सुनते रहेंगे, ऐसा तो है नहीं, है ना, और ऐसा होगा भी नहीं, ये भी आप अच्छे से जानते हैं। तो जब आप ये सारी चीजें करोगे तो रिएक्शन इसका आपको देखने को मिलेगा। और अगर इस चीज को आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, हमें कोई उसमें कोई दो राय नहीं है, हम, हम पीछे हटने वालों में है नहीं। TEAM SAGAR SINHA में ने हमेशा चैलेंजेस का सामना किया है और सीना ठोक के सामना किया है और आगे भी करेंगे, है ना। तो सीज फायर करना चाहते हैं सीज फायर कीजिए, और अगर इस आग को और जलाना चाहते हो तो घी डालते रहिए और इधर से हम भी हवा देते रहेंगे, ठीक है। तो ये, ये चीजें पे अगर आप थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल कर लेना और अपना काम अपने बिजनेस पे फोकस करें तो ज्यादा बेटर रहेगा। ये मेरी एडवाइस है आपके लिए। बाकी मानना ना मानना आपका है, और जितने भी एक्शंस आप करोगे हमारी तरफ से रिएक्शंस भी उतने ही स्ट्रांगली आएंगे। नहीं करोगे आप अपना काम करिए सर, हमें किसी को, हम उस तरह के लोग नहीं है कि आ, कुछ भी बोलेंगे और ज़बरदस्ती आके निगेटिव हो जाएंगे। किसी कंपनी को अगर हम क्विट कर रहे हैं तो हम आके निगेटिव बोलना शुरू करेंगे, उस तरह के नहीं है। तेरह तारीख को भी हम कर सकते थे ये चीज, आज छब्बीस तारीख हो गई है और पिछले दो दिन से जो लगातार जो नरवाल जी का, VIKRANT NARWAL जी जो कंपनी के मैनेजमेंट में है, उनका जो ये हिसाब किताब चालू है, उसकी वजह से मैं इतना ज्यादा व्यथित हूं कि मुझे जो है आज आना पड़ा लाइव, ये चीज करनी पड़ी जिसको मैं कभी करना नहीं चाहता था। और आज भी मेरे बहुत अच्छे रिलेशन है मेरी अपनी टीम के साथ जो OK LIFE CARE कर रही हैं और साथ में यहां पर भी काम कर रहे हैं, और मैं उनका नाम भी डिस्क्लोज नहीं करूंगा। और सिर्फ हमारी टीम के नहीं, अखिलेश जी आपकी टीम से भी बहुत सारे लोग, Bajwa जी आपकी टीम से भी बहुत सारे लोग। इनफैक्ट नरवाल जी को मैं बोल रहा हूँ ये चीज कि नरवाल जी आपके OK LIFE CARE में आप जितना सोच रहे हो ना कि हम रोक लेंगे, अब पॉसिबल नहीं है, अब ये चीज पॉसिबल नहीं है। अगर आप ये चीज नहीं करते तो शायद ये पॉसिबल होता, लेकिन अब मैं आपको चैलेंज भी यहां से दे रहा हूं कि अब आप रोक के दिखाइए अपनी टीम को। हमारे पे आउट्स आपके लोगों को लेके आएंगे। क्यों करे कोई ढाई ढाई हजार की बैचिंग, क्यों करे कोई एक एक महीना प्रोडक्ट बेस में घिसे, गधा मजदूरी करे, जब वो स्मार्ट तरीके से पैसा कमा सकता है, क्यों ना करे? बिल्कुल पीताम्बर जी, घर घर जाकर प्रोडक्ट बेचने का टाइम गया, वो टाइम चले गए हैं। और अभी भी जो लोग मोटिवेशन में, अभी भी जो लोग इमोशन में कंपनी में बैठे हुए हैं, सर आप बैठे रहिए, कोई अच्छी कोई इसमें बुरी बात नहीं है। आप करिए प्रोडक्ट बेस, प्रोडक्ट बेस करिए, उसमें, उसमें करियर बनाने का प्रयास कीजिए, उसमें अपने भविष्य को ढूंढने का प्रयास कीजिए, उसको करिए, कोई दिक्कत नहीं है। Product base is not bad thing, not a bad thing at all, करिए सर। लेकिन हाँ, अपनी लाइफ में अपने ड्रीम्स को तेजी से पूरा करना है तो उसके लिए एक ऑप्शन है, साथ में आप वो भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई दर है नहीं। That's all friends. और मुझे उम्मीद है कि नरवाल जी अपनी हरकतों से बाज आएंगे। सम्मानीय लीडर हैं, सम्मानीय मैनेजमेंट के वो हैं, और मुझे नहीं लगता कि डीके सर ने से उनकी बात नहीं हुई होगी इस बारे में, और उन्होंने बोला नहीं होगा कि मैं इस तरह से लाइव आके या इस तरह से सोशल मीडिया पे आकर मैं कमेंट लिखूंगा सागर जी के टीम के अगेंस्ट, तो डीके जी ने बोला होगा कि मत, मत करो। डीके जी ने भी पीछे से बोला होगा जरूर करो, है ना डीके सर? आपने भी बोला होगा पीछे से, हाँ हाँ तुम करो, मैं पीछे हूं, मैं अच्छा बना रहूंगा, है ना? तो करिए फिर सर, करिए। जो इम्पैक्ट शर्मा जी के निगेटिव स्टेटमेंट से और लाइव से गया है, टीम को डैमेज हुआ है, OK LIFE CARE को डैमेज हुआ है, आप चाहते हो वही चीज दोबारा रिपीट हो तो करिए सर, कोई दिक्कत नहीं है, आप करिए। सो that's all friends. और अभी मैं थोड़ा लाइट फील कर रहा हूं क्योंकि अपने, अपनी फीलिंग्स को आज मैंने यहाँ पे शेयर किया आप सभी लोगों के साथ। ठीक है, तो अभी इस लाइव को मैं यहीं पे पॉज करता हूँ। कहने के लिए बहुत कुछ है और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसको मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर सोशल मीडिया पे, लेकिन मैं रोक रहा हूँ उसको और मैं वेट कर रहा हूँ विक्रांत जी का। ठीक है, अगर वो कंटिन्यू करते हैं तो एक एक चीज करके हम, मैं आपके साथ शेयर करते रहूंगा, आगे हम लोग मिलते रहेंगे। तो जो निगेटिविटी ये सोशल मीडिया पर फैला रहे हैं, मैं उसके अगेंस्ट हूं, मैं उसकी निंदा करता हूं। तथाकथित, तथाकथित network direct selling network marketing company के मैनेजमेंट है ना, तो उनकी मैं निंदा करता हूं, क्योंकि जिस तरह से निगेटिविटी ये फैला रहे हैं सोशल मीडिया पे, और कुछ कुछ महीनों पहले ये निगेटिविटी के अगेंस्ट हुआ करते थे कि सोशल मीडिया पे से नो टू निगेटिविटी, हैशटैग है ना, हैशटैग से टू पॉजिटिविटी, वो कहां चला गया विक्रांत जी, वो कहां चला गया? हर बार आईने बुरे नहीं होते, कभी अपना भी मुंह साफ करके देख लो एक बार, है ना। यही लिखा है ना 9 सितंबर को आपने अपनी वॉल पे, हमेशा आईने ही बुरे नहीं होते, हर बार कोई ना कोई जाता है तो आईना बुरा हो जाता है। सर अपना मुंह भी तो साफ करके देखिए, राइट? तो ये, ये सारी चीजें हैं। और निंदा ना करें ना, कौन सी अगस्त का? तीस अगस्त का। निंदा ना करें, किसी की निंदा ना करें। तो अपने वर्ड्स पे कायम रहिए मिस्टर VIKRANT NARWAL जी, आप मैनेजमेंट हैं, आप लीडर नहीं हैं, आप एक आम इंसान नहीं हैं, आप मैनेजमेंट के पार्ट हैं। निंदा ना करें, ये लिखा है ना अपने वॉल पे, तो क्यों निंदा पे उतर आए आप, बिना उकसावे के, वो भी बिना उकसावे के। अब क्योंकि आपने छेड़ा है हमें, आपने उकसाया है, तो ये लाइव उसका रिजल्ट है। ऑल राइट, ठीक है फ्रेंड्स, तो हम यहाँ पे लाइव को मैं पॉज कर रहा हूँ। काफी सारी कॉल्स भी आ रही हैं, मैं एक एक करके उनको अटेंड करता हूँ। ठीक है, तो फिर मिलते हैं किसी और लाइव में। तब तक के लिए take care friends, good bye.